अब आपको femoral आर्टरी को दोबारा से पैल्पेट करना है। उसके लिए आप दो से तीन फिंगर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जहाँ पर आपको femoral आर्टरी की पल्स मिल जाए वहाँ पर अपनी फिंगर को फिक्स करिए और आपको उससे मीडियली यानी अंदर की तरफ आपको femoral vein मिलेगी। तो अब आपको एक सिरिंज में एक से दो एम एल नॉर्मल सलाइन लीजिए और इंट्रोड्यूसर नीडल लीजिए और आपको अब वहाँ पर पेनिट्रेट करना है। पेनिट्रेट करने का तरीका यह है कि आपको निगेटिव प्रेशर के साथ पेनिट्रेट करना है, यानी कि प्लंजर सिरिंज का आप पीछे की तरफ खींचेंगे और नीडल को आप आगे की तरफ ढकेलेंगे। इसका जो डायरेक्शन होगा वो अम्बिलिकस की तरफ होगा और जो एंगल होगा वो 45 टू 60 के बीच का होगा। जब आपको ब्लड दिख जाए कि हाँ अब ब्लड आ गया है तो फिर आपको सिरिंज को होल्ड कर देना होता है, यानी उसको मूवमेंट नहीं करना होता है। अब गाइड वायर को आपको इंसर्ट करना होता है, तो कितना इंसर्ट करना है ये गाइड वायर पे निशान बना हुआ होता है, तो जब वहाँ पे चला जाए आप इंश्योर हो जाए कि हाँ बिल्कुल वेन में है, तो आप इंट्रोड्यूसर नीडल को आप बाहर निकाल लीजिए। अब जो kateter है, kateter को आप का क्लैंप आप ओपन करिए और इस तरीके से आप जिस तरीके से दिखा रहे हैं वीडियो में उस तरीके से आपको kateter को इंसर्ट करना होता है, ठीक है। स्किन को स्ट्रेच करते हुए और kateter को रोटेट करते हुए अगर आप अंदर डालेंगे तो जल्दी से चला जाता है, आसानी से चला जाता है। और उसके बाद आप।